जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी को वट सावित्री व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज की इस वीडियो में हम व्रत सावित्री व्रत की संपूर्ण कथा सुनेंगे। बोलिए विष्णु भगवान की जय हो, धर्मराज जी की जय हो, सावित्री देवी की जय हो। एक समय की बात है, राजा युधिष्ठिर ने भगवान कृष्ण से पूछा, हे भगवान, आप मुझसे सावित्री व्रत के विधान का वर्णन करें। यह व्रत कैसे किया जाता है और इस व्रत की कथा क्या है? सबसे पहले इस व्रत को किसने किया? तब भगवान कृष्ण बोले, हे महाराज, सावित्री नाम की एक राजकन्या ने वन में जिस प्रकार इस व्रत को किया, स्त्रियों के कल्याण के लिए मैं उस व्रत का वर्णन करता हूँ, आप ध्यान से सुनिए। प्राचीन काल में मद्र देश में एक बड़े ही पराक्रमी, सत्यवादी, क्षमाशील, जितेंद्रिय और प्रजा पालन में तत्पर अशुपति नाम के एक राजा थे। उनके कोई संतान नहीं थी, इसीलिए उन्होंने सपत्नीक व्रत के द्वारा देवी सावित्री की आराधना की। कुछ काल के बाद व्रत के प्रभाव से ब्रह्मा जी की पत्नी सावित्री ने प्रसन्न होकर राजा को वरदान दिया कि हे राजन, तुम्हें मेरे ही अंश से एक कन्या उत्पन्न होगी। इतना कहकर सावित्री देवी अंतर्ध्यान हो गई। कुछ दिनों के बाद राजा को एक दिव्य कन्या की प्राप्ति हुई। वह कन्या सावित्री देवी के वरदान से प्राप्त हुई थी, इसीलिए राजा ने उसका नाम सावित्री ही रख दिया। धीरे धीरे वह कन्या बड़ी होने लगी और विवाह योग्य हो गई। सावित्री देवी ने भृगु जी के उपदेश से सावित्री व्रत को किया। एक दिन व्रत के बाद वह अपने पिता के पास गई और प्रणाम करके वहीं पर बैठ गई। तब पिता ने सावित्री को विवाह योग्य जानकर अमात्यों से उसके विवाह के विषय में मंत्रणा की, पर उसके योग्य किसी भी श्रेष्ठ वर को न देखकर पिता अशुपति ने बेटी सावित्री से कहा, हे पुत्री, तुम वृद्ध जनों और अमात्यों के साथ स्वयं ही अपने अनुसार कोई वर ढूंढ लो। सावित्री पिता की आज्ञा स्वीकार करके मंत्रियों के साथ चल पड़ी। सुलभ काल में ही राज ऋषियों के आश्रम, सभी तीर्थों और तपोवन में घूमती हुई, वृद्ध ऋषियों का अभिनंदन करती हुई वह मंत्रियों सहित पुनः अपने पिता के पास लौट आई। तब सावित्री ने देखा कि राज्यसभा में देवऋषि नारद जी बैठे हैं। सावित्री ने देवऋषि नारद और अपने पिता को प्रणाम करके कहा, हे महाराज, शाल्व देश में ध्रुवसेन नाम के एक धर्मात्मा राजा हैं। उनके सत्यवान नाम का एक पुत्र है, जिसे मैंने वर्ण किया है। सावित्री की बातें सुनकर देवऋषि नारद कहने लगे, हे राजन, इसने बाल्य स्वभाव से उचित निर्णय नहीं लिया। यद्यपि ध्रुमत सेन का पुत्र सभी गुणों से संपन्न है, परंतु उसमें एक बड़ा भारी दोष है। आज ही के दिन ठीक एक वर्ष के बाद उसकी मृत्यु हो जाएगी।
देवऋषि नारद जी की बातें सुनकर राजा ने सावित्री को किसी और वर को ढूँढने के लिए कहा। तब सावित्री कहने लगी कि राजाओं की आज्ञा एक ही बार होती है, पंडित जन भी एक ही बार बोलते हैं और कन्या भी एक ही बार दी जाती है। ये तीनों बातें बार बार नहीं होती। सत्यवान दीर्घायु हो या अल्पायु हो, निर्गुण हो या गुणवान हो, मैंने तो उनका वरण कर ही लिया है, अब मैं दूसरे पति को नहीं चुनूँगी। जो कहा जाता है उसका पहले विचार पूर्वक मन में निश्चय लिया जाता है और जो वचन कह दिया जाए वही करना चाहिए। इसीलिए मैंने जो मन में निश्चय कर रखा है वह वही करूँगी। सावित्री का ऐसा निश्चययुक्त वचन सुनकर नारद जी ने कहा, हे राजन, आपकी कन्या को यही अभिष्ट है तो इस कार्य में शीघ्रता करनी चाहिए। आपका यह दान कर्म निर्विघ्न संपन्न हो। इस तरह कहकर नारद मुनि तो स्वर्ग को चले गए। तब राजा ने शुभ मुहूर्त में सावित्री का विवाह सत्यवान के साथ कर दिया। सावित्री भी मनोवांछित पति पाकर बहुत प्रसन्न हुई। दोनों अपने आश्रम में सुख से रहने लगे, परंतु नारद मुनि की वाणी सावित्री के हृदय में खटकती रहती थी। जब एक वर्ष पूरा होने को आया, तब सावित्री ने विचार किया कि अब मेरे पति की मृत्यु का समय समीप आ गया है। यह सोचकर सावित्री ने द्वादशी से तीन रात का व्रत ग्रहण कर लिया। वह भगवती सावित्री का जप, ध्यान, पूजन करती रही। उसने निश्चय कर रखा था कि आज से चौथे दिन सत्यवान की मृत्यु होगी। तब सावित्री ने तीन दिन रात पूरे नियम से व्यतीत किए। चौथे दिन देवताओं और पितरों को संतुष्ट करके उसने अपने सास और ससुर के चरणों में प्रणाम किया। सत्यवान वन से लकड़ी लाया करता था। उस दिन भी वह वन से लकड़ी लाने जाने लगा तो सावित्री भी उसके साथ जाने लगी। इस पर सत्यवान ने सावित्री से कहा कि वन में जाने के लिए अपने सास ससुर से पूछ लो। तब वह पूछने गई। पहले तो सास ससुर मना करने लगे, पर सावित्री के बार बार कहने पर उन्होंने जाने की आज्ञा दे दी। दोनों साथ साथ वन में गए। सत्यवान ने वहीं पर लकड़ी काटकर उन्हें बाँध लिया, परंतु उसी समय उसके सिर में असहनीय दर्द होने लगा। तब उसने सावित्री से कहा, हे प्रिय, मेरे सिर में तो बहुत दर्द हो रहा है, मैं थोड़ी देर विश्राम करना चाहता हूँ। तब सावित्री अपने पति का सिर अपनी गोद में लेकर बैठ गई। इतने में ही यमराज वहाँ आ गए। सावित्री ने उन्हें देखकर उन्हें प्रणाम किया और कहा, हे प्रभु, आप देवता, दैत्य, गंधर्व कौन हैं? मेरे पास क्यों आए हैं? तब धर्मराज ने कहा, सावित्री, मैं संपूर्ण लोकों का नियमन करने वाला हूँ और मेरा नाम यम है। तुम्हारे पति की आयु समाप्त हो गई है, परंतु तुम पतिव्रता हो, इसीलिए मेरे दूत इसको ना ले जा सके, इसीलिए मुझे स्वयं यहाँ पर आना पड़ा। इतना कहकर यमराज ने सत्यवान के शरीर से अंगुष्ठ मात्र के पुरुष को खींच लिया और उसे लेकर अपने लोक को चल पड़े। तब सावित्री भी उनके पीछे पीछे जाने लगी। बहुत दूर जाने पर यमराज ने सावित्री से कहा, हे देवी, अब तुम लौट जाओ, इस मार्ग में इतनी दूर तक कोई नहीं आ सकता।
तब सावित्री ने कहा, महाराज, पति के साथ आते हुए मुझे ना तो गलानी हो रही है, ना कोई श्रम हो रहा है। मैं तो सुख से चली आ रही हूँ। जिस प्रकार सज्जनों की गति सत है, वर्णाश्रमों का आधार वेद है, शिष्यों का आधार गुरु है और सभी प्राणियों का आश्रय स्थान पृथ्वी है, उसी प्रकार स्त्रियों का एकमात्र आश्रय स्थान उनका पति ही होता है और कोई नहीं। इस प्रकार सावित्री के धर्म और अर्थयुक्त वचनों को सुनकर यमराज प्रसन्न हो गए और कहने लगे, हे भामिनी, मैं तुमसे बहुत संतुष्ट हूँ। तुम्हें जो अभिष्ट वर हो वह मुझसे मांग लो। तब सावित्री ने विनय पूर्वक पाँच वर मांगे। मेरे ससुर के नेत्र अच्छे हो जाएँ, उन्हें उनका राज्य मिल जाए। दूसरे वर में मांगा कि मेरे पिता के सौ पुत्र हो जाएँ। तीसरे वर में मेरे भी सौ पुत्र हों और चौथे वरदान में मांगा कि मेरा पति दीर्घायु प्राप्त करे। पांचवें वरदान में मांगा कि हमारी सदा धर्म में दृढ़ भक्ति बनी रहे। तब धर्मराज ने सावित्री को ये सारे वरदान दिए और सत्यवान को भी दे दिया। सावित्री प्रसन्नता पूर्वक अपने पति को लेकर आश्रम में आ गई। अपने आश्रम में उसने जो सावित्री व्रत का अनुष्ठान किया था, यह सब उसी के कारण संभव हुआ। बस तभी से वट सावित्री व्रत किया जाता है, जो कोई भी इसे करता है, उसकी सभी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। बोलिए, धर्मराज जी की जय हो, देवी सावित्री की जय हो। किसी गाँव में एक साहूकार रहता था, उसका एक बेटा था, बेटी थी। साहूकार के बेटे का विवाह हो चुका था। साहूकार के घर में एक जोगी भिक्षा लेने आते थे। जब साहूकार की बहू भिक्षा देने जाती तो जोगी भिक्षा ले लेते, लेकिन जब भी साहूकार की बेटी भिक्षा देने जाती तो जोगी भिक्षा नहीं लेते और कहते, बेटी सुहागन तो है, पर इसके भाग्य में दुख लिखा है। यह सुनकर बेटी दुबली पतली होने लगी। तब एक दिन उसकी माँ ने पूछा कि तुम सूखती क्यों जा रही हो, दुबली पतली क्यों होती जा रही हो? तब बेटी ने अपनी माँ को जोगी वाली सारी बात बता दी। अगले दिन माँ छिपकर बैठ गई। जब जोगी आए तो देखा बेटी ने जो कहा था सही है। जैसे ही बेटी भिक्षा देने लगी तो जोगी ने भिक्षा नहीं ली। तब माँ जोगी से पूछती है कि आप मेरी बेटी से भिक्षा क्यों नहीं लेते और ऐसा क्यों कहते हैं? तब जोगी कहते हैं, इसका भाग्य ऐसा ही है। तब माँ जोगी के चरणों में गिर जाती हैं और कहती हैं, इसका कोई उपाय बताइए। तब जोगी कहते हैं, सात समुद्र पार एक सोमा नाम की स्त्री रहती है। वह amavasya का व्रत करती है। वह अपने व्रत का फल तुम्हारी बेटी को देगी, तभी इसका दुख दूर होगा। जोगी की बात सुनकर उस लड़की की माँ सोमा की तलाश में निकल जाती है। थोड़ी दूर चलते चलते थक जाती है। रास्ते में एक पीपल का पेड़ था, उसके नीचे बैठकर विश्राम करने लगती है। तभी देखती है कि एक सांप गरुड़ पक्षी के बच्चों को खाने आ रहा है। वह लपक कर सांप को मार देती है और गरुड़ पक्षी के बच्चे को बचा लेती है।
इतने में गरुड़ पक्षी का जोड़ा उड़ता हुआ आता है। वहां पर खून देखकर सोचता है कि इसने हमारे बच्चों को मार दिया और उसे चोंच से मारने लगता है। तब वह कहती है कि मैंने तुम्हारे बच्चों को नहीं मारा, ये देखो यहाँ पर सांप आया था जो तुम्हारे बच्चों को खाना चाहता था, मैंने तो इस सांप को मारा है और ये खून इसी सांप का है। तब गरुड़ पक्षी का जोड़ा प्रसन्न हो जाता है और कहता है कि हम तुमसे प्रसन्न हैं, तुम्हें जो भी चाहिए हमसे मांग लो। तब वह कहती है कि मुझे सात समुंदर पार पहुंचा दो। तब वे उस लड़की की माँ को सात समुंदर पार पहुंचा देते हैं। वह सोमा धोबन के घर पहुंचती है। सोमा धोबन के सात बेटे थे, सात बहुएं थी, लेकिन वे सारी बहुएं काम करने के लिए आपस में बहुत लड़ती थी। अब वह लड़की की माँ सोमा को प्रसन्न करने के लिए सबके सोते समय ही उसके घर का सारा काम करने लगी। सारा काम करती और छिप जाती। सुबह उठकर सब सोचते कि ये सब काम कौन करता है। सोमा भी सोचने लगी कि कौन सी बहू है जो इतना काम करने लगी, मुझे पता करना चाहिए। एक दिन की बात है, वह चुपचाप आंखें बंद करके लेट गई। तब उसने देखा कि मुंह अंधेरे एक औरत आई और घर के सारे काम करके चुपचाप जाने लगी। तब सोमा ने उसे रोक लिया और पूछने लगी कि तुम कौन हो और हमारे घर के सारे काम क्यों करती हो। तब उसने अपनी सारी बात बता दी और सोमा से विनती की कि आप अपनी amavasya व्रत का पुण्य मेरी बेटी को दे दीजिए, उससे उसका दुर्भाग्य दूर हो जाएगा। तब उसकी बातें सुनकर सोमा तैयार हो जाती है और कहती है, तुम जाओ और बेटी के ब्याह की तैयारी करो, मैं विवाह के दिन आऊंगी। अब उस लड़की की माँ बड़ी खुशी खुशी अपने घर लौट आती है। माता पिता बड़ी खुशी खुशी ब्याह की तैयारी करते हैं। जिस समय दूल्हा दुल्हन फेरे में बैठे होते हैं उसी समय सोमा आ जाती है। एक मिट्टी की हांडी में कच्चा दूध भरकर रखती है, कच्चा सूत लेकर वहीं पर बैठ जाती है। थोड़ी देर में ही एक सांप आता है वर को डसने के लिए, तो सोमा उसे दूध पीने को देती है और हांडी सांप हांडी में सांप को डालकर कच्चे सूत से बांध देती है। इधर सब देखते हैं कि वर की सांप को देखते ही मृत्यु हो गई है। सब बड़े दुखी हो जाते हैं। तब सोमा वर के ऊपर सुहाग के छींटे डालती है और कहती है, मैंने आज तक जितने भी amavasya के व्रत किए हैं उसके सारे पुण्य इसे मिल जाएं और यह जीवित हो जाए। इसके बाद जो भी मैं व्रत करूंगी उस व्रत के फल मेरे पति को मिले। सब देखते हैं कि सोमा के ऐसे कहते ही वह दूल्हा उठकर बैठ जाता है। सोमा लड़की को और उसके वर को आशीर्वाद देती है और अपने घर जाने लगती है। तब लड़की की माँ कहती है कि मैं आपको क्या दूं? तो सोमा कहती है, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस एक मिट्टी की हांडी दे दो। उस दिन amavasya का दिन था। रास्ते में सोमा पीपल के पेड़ के नीचे रुकती है, हांडी के 108 टुकड़े करती है, पीपल की 108 परिक्रमा करती है और उसके बाद उन टुकड़ों को पीपल के पास ही जमीन में दबा देती है।
जब वह घर पहुंचती है तो देखती है उसके पति की मृत्यु हो गई है और उसके शरीर को तेल में डुबोकर रखा गया है। तब सोमा अपने पति के ऊपर सुहाग के छींटे मारती है और प्रार्थना करती है कि मेरे अमावस्या के व्रत का फल मेरे पति को प्राप्त हो और इतना कहते ही उसका पति भी जीवित हो जाता है। उसी समय जोगी आते हैं और कहते हैं कि अमावस्या का व्रत करने के बाद कुछ दान भी करना चाहिए। तुमने व्रत तो किया पर दान नहीं किया, तुम मुझे दान दो। तब सोमा उन्हें पीपल के पेड़ के नीचे ले जाती है, जहां उसने मिट्टी की हांडी के टुकड़े दबाए थे। उन टुकड़ों को निकालती है। इतने में सारे टुकड़े सोने के हो जाते हैं। तब सोमा जोगी से कहती है कि आप इसमें से अपना भाग ले लो। जोगी उसमें से चौथा हिस्सा ले लेते हैं और सोमा से कहते हैं कि तीन हिस्से तुम जिस अपनी इच्छा से जिसे देना चाहो उसे दे दो। तब जोगी नगर में जाकर सबसे कहते हैं कि सोमवती अमावस्या का व्रत सभी को करना चाहिए। जैसे सोमा ने उस लड़की को वर दिया, उसका सुहाग जी उठा, सोमा का पति जी उठा। ऐसे ही हे अमावस्या माता, सभी को अमर सुहाग देना, सभी की मनोकामना पूरी करना। बोलिए अमावस्या माता की जय हो। अब सुनते हैं सभी कहानियों के साथ सुनी जाने वाली गणेश जी की कहानी। एक बार गणेश जी एक छोटे से बालक के रूप में चिमटी में चावल और चमचे में दूध लेकर निकले। वे सबसे कह रहे थे कि कोई मेरी खीर बना दो, कोई मेरी खीर बना दो। लेकिन ये बात सुनकर सब उनका मजाक बना रहे थे। भला इतने से चावल और दूध की भी कहीं खीर बनती है। थोड़ा आगे चले तो एक बुढ़िया बैठी थी। तब वे कहने लगे, माई मेरी खीर बना दो। तब वह बुढ़िया कहने लगी कि ला, मैं बना दूं तेरी खीर। तब वह चूल्हे पर छोटा सा बर्तन चढ़ाने लगी। तब गणेश जी बोले कि माई, छोटा सी भगोनी मत चढ़ाओ, तुम्हारे घर में जो सबसे बड़ा बर्तन हो वो चढ़ा दो। बुढ़िया माई ने बात मानी और सबसे बड़ा बर्तन चढ़ा दिया। वो तो देखकर हैरान रह गई, थोड़े से जो चावल उस बर्तन में डाले थे वो तो पूरा भर गया। तब गणेश जी बोले कि मैं नहा कर आता हूँ। थोड़ी देर में खीर तैयार हो गई। बुढ़िया माई के पोते पोती खीर खाने के लिए रोने लगे। तब बुढ़िया माई ने कहा, गणेश जी तुम्हारे भोग लगे। ऐसा कहकर चूल्हे में थोड़ी सी खीर डाली और कटोरी भर भर कर बच्चों को खीर दे दी। बुढ़िया माई की पड़ोसन ऊपर से देख रही थी। तब बुढ़िया माई ने सोचा, इसे खीर न दी तो चुगली कर देगी। तब उसने एक कटोरा भर के उसे भी खीर दे दी। उसके बेटे की बहू ने चुपके से एक कटोरा खीर खाई और कटोरा चक्की के नीचे छुपा दिया। अभी तक गणेश जी नहाकर नहीं आए थे। अब बुढ़िया माई को भी भूख लग रही थी। तब उसने भी एक कटोरा खीर का भरा और किवाड़ के पीछे बैठकर कहने लगी कि गणेश जी आपके भोग लगे। ऐसा कहकर उसने खीर खाना शुरू कर दिया। अभी बुढ़िया माई खीर खा ही रही थी कि गणेश जी आ गए। तब बुढ़िया माई बोली, आजा रे गणेशिया, खीर खा ले, मैं तो तेरी ही राह देख रही थी। तब गणेश जी बोले, माई मैंने तो खीर पहले ही खा ली। तब बुढ़िया पूछने लगी, कब खाई?
तब गणेश जी बोले, जब तेरे पोते पोती ने खाई थी तब खाई, जब तेरी पड़ोसन ने खाई तब भी खाई, जब तेरी बहू ने खाई तब भी खाई, और जब तूने खाई तब तो मेरा पेट पूरा ही भर गया। तब बुढ़िया माई बोली, बेटा, तेरी सारी बात सच है, पर बहू बेचारी का नाम मत ले, वो तो सुबह से काम कर रही है, भला उसने कब खीर खाई? तब गणेश जी बोले, चक्की के नीचे देख छोटा कटोरा पड़ा है, तूने तो कम से कम मेरे भोग लगाया, वो तो बिना भोग लगाए ही खा गई। तब बुढ़िया माई कहने लगी, बेटा घर की बात है, घर में रहने दे, अब बता बची खीर का क्या करूं? तब गणेश जी बोले कि सारी नगरी जिमा दे। बुढ़िया माई नगरी में न्योता दे आई। सब हंसने लगे कि इसके घर में खुद तो खाने को है नहीं, नगरी क्या जिमाएगी। लेकिन बुढ़िया माई ने पूरी नगरी जिमा दी, फिर भी खीर का बर्तन पूरा भरा था। राजा को इस बात का पता चला तो बुढ़िया को बुलाया और कहा कि क्यों री बुढ़िया, ऐसा बर्तन तुम्हारे घर पर अच्छा लगे या हमारे घर पर? तब बुढ़िया कहने लगी, राजा जी आप ले लो। राजा ने खीर का बर्तन महल में मंगा लिया, लेकिन ये क्या, महल में आते ही तो खीर में कीड़े मकोड़े बिच्छू पड़ गए, खीर से दुर्गंध आने लगी। यह देखकर राजा जी बुढ़िया से कहने लगे, बुढ़िया माई तो ये बर्तन वापस ले जा, ये बर्तन हम तुझे देते हैं। बुढ़िया माई बोली, राजा जी आप देते तो पहले ही दे देते, ये बर्तन तो मुझे मेरे गणेश जी ने दिया है। बुढ़िया माई बर्तन वापस ले आई। बुढ़िया माई के घर आते ही खीर पहले की तरह सुगंधित हो गई। तब बुढ़िया माई गणेश जी से कहने लगी कि अब इस खीर का क्या करूं? तब गणेश जी बोले कि झोंपड़ी के कोने में गड्ढा खोद के गाड़ दे, उसी जगह सुबह खोद कर देखना, तुझे धन के दो घड़े भरे मिलेंगे। तब बुढ़िया माई कहने लगी, इतने धन का इस छोटी सी झोपड़ी में क्या करूंगी? तब गणेश जी ने झोपड़ी को लात मारी, तब वहां पर महल हो गया। सुबह हुई तो बहू फावड़ा लेकर पूरे घर को खोदने लगी, लेकिन कुछ नहीं मिला। तब बहू बोली, सासू जी तुम्हारे गणेश जी तो झूठे हैं। सासू बोली कि बहू, मारे गणेश जी झूठे तो नहीं हैं, ला जरा मैं देखूं। तब वो सुई लेकर खोजने चली तो टन टन करते दो धन के घड़े मिल गए। तब बहू कहने लगी कि सासू जी गणेश जी तो सच्चे ही हैं। तब सासू बोली कि गणेश जी तो भावनाओं के भूखे हैं। हे गणेश जी भगवान, जैसा आपने बुढ़िया माई को दिया वैसा सबको देना, जैसी उसकी मनोकामना पूरी करी वैसी सबकी करना। बोलिए गणेश जी भगवान की जय हो। तपसी लपसी की कहानी। एक तपसी था और एक लपसी था, दोनों आपस में मित्र थे। तपसी तो सदा भगवान की सेवा करता, उनकी पूजा करता और रोज तपस्या करता। लपसी को पूजा पाठ नहीं आता था। वो रोज सवा सेर की लापसी बनाता, भगवान को भोग लगाता, घंटी बजाता, जीम कर चद्दर तान कर सो जाता।
एक दिन की बात है, दोनों दोस्तों में बहस छिड़ गई कि कौन भगवान का सबसे बड़ा भक्त है। तो तपसी ने कहा कि मैं बड़ा भक्त हूँ और लपसी कहने लगा कि नहीं, भगवान का सबसे बड़ा भक्त तो मैं ही हूँ। लपसी बोला कि तुम भक्त कैसे हुए? मैं तो सारा दिन भगवान की भक्ति करता हूँ, पूजा करता हूँ, भगवान की तपस्या करता हूँ तो मैं बड़ा भक्त हूँ। तुम क्या करते हो? तुम तो बस भगवान को भोग लगाते हो और जीम कर चद्दर तान कर सो जाते हो। दोनों लड़ रहे थे, उसी समय नारद मुनि पृथ्वी पर घूमने के लिए आए। उन्होंने तपसी और लपसी को आपस में लड़ते झगड़ते देखा तो उनके लड़ने का कारण पूछने लगे। तब दोनों ने नारद मुनि को प्रणाम किया और अपनी अपनी समस्या बताई। तपसी कहने लगा कि नारद मुनि जी, मैं तो हमेशा भगवान की भक्ति करता हूँ, तपस्या करता हूँ, लेकिन लपसी कह रहा है कि भगवान का सबसे बड़ा भक्त वो ही है। तब लपसी बोला, नारद मुनि जी, मैं भगवान की पूजा पाठ की विधि नहीं जानता, मंत्र जाप की विधि भी नहीं जानता, बस मुझे तो इतना पता है कि सच्चे मन से सबकी सेवा करो, उसी से भगवान प्रसन्न हो जाते हैं। तो मैं तो भगवान को रोज सवा सेर की लापसी बनाता हूँ, भोग लगाता हूँ और जीम कर सो जाता हूँ। मुझसे जितना हो सकता है सबकी सेवा करता हूँ और मदद करता हूँ, और मुझे लगता है कि प्राणी मात्र की सेवा करना ही भगवान की सच्ची भक्ति है। इसीलिए मैं अपने आप को भगवान का सच्चा और सबसे बड़ा भक्त मानता हूँ। तपसी और लपसी की बातें सुनकर नारद मुनि कुछ देर के लिए सोच में पड़ गए। फिर कुछ देर बाद कहने लगे कि तुम दोनों आपस में मत लड़ो, तुम दोनों में से कौन भगवान का सबसे बड़ा भक्त है यह बात मैं सिद्ध कर दूंगा, लेकिन इस बात का फैसला मैं कल करूंगा। दोनों को नारद मुनि की बातों पर विश्वास था, इसीलिए दोनों प्रसन्न मन से अपने अपने घर चले गए। अगले दिन जब तपसी सुबह सुबह नदी पर स्नान करने के लिए जाने लगा तो नारद मुनि ने उसके रास्ते में सवा करोड़ की एक अंगूठी रख दी। तपसी ने वह अंगूठी देखी तो उसने सोचा, ये तो बड़ी कीमती अंगूठी है, लगता है किसी की गिर गई है। उसने अंगूठी उठाकर देखा तो देखा वो तो बहुत महंगी थी, करोड़ों की अंगूठी थी। बस तपसी के मन में लालच आ गया। उसने सोचा कि इस अंगूठी को बेचकर मुझे बहुत सारे पैसे मिलेंगे, उससे मैं बहुत बड़े बड़े यज्ञ करूंगा, मंदिर बनवाऊंगा और भगवान की खूब भक्ति करूंगा और अपने आप को भगवान का सबसे बड़ा भक्त सिद्ध कर दूंगा। बस इसी लालच के कारण उसने वह अंगूठी अपने ही पास रख ली और जब नहा धोकर तपस्या करने बैठा तो पैर के नीचे अंगूठी दबाकर बैठ गया। उधर लपसी ने रोज की तरह सवा सेर की लापसी बनाई और वह भगवान को भोग लगाने के लिए जाने लगा। तब नारद मुनि ने उसके रास्ते में भी बिल्कुल वैसे ही सवा करोड़ की एक अंगूठी रख दी। लपसी ने भी अंगूठी को देखा, उठाकर सोचने लगा, अरे ये तो बड़ी कीमती अंगूठी है, लगता है किसी की गिर गई, जिसकी गिरी है उसे कितना दुख हो रहा होगा।
उसने अंगूठी उठाई और भगवान के मंदिर में चला गया। मंदिर में जाकर उसने भगवान को लापसी का भोग लगाया और उसके बाद वह अंगूठी भगवान के ही चरणों में रख दी। उसने सोचा कि जिसकी भी अंगूठी गिरी होगी, वो भगवान से प्रार्थना करने के लिए मंदिर में तो ज़रूर आएगा तो उसे अपनी अंगूठी यहीं पर मिल जाएगी। और ऐसा करने के बाद भगवान को भोग लगाकर लापसी जीम कर वो तो चद्दर तान कर सो गया। शाम हुई तो तपसी लपसी फिर से मिले। तभी वहाँ पर नारद जी आ गए। तो दोनों नारद जी से पूछने लगे, कहिए नारद जी, हम दोनों में से भगवान का सबसे बड़ा भक्त कौन है? तब नारद जी बोले कि तुम दोनों में से सबसे बड़ा भगवान का भक्त तो लपसी है। तो तपसी तो चिढ़ गया। बोला, नारद जी, आप ऐसा किस आधार पर कह रहे हैं? तब नारद जी ने कहा कि सुबह मैंने तुम दोनों के रास्ते में करोड़ों करोड़ों की अंगूठी रखी थी। तब नारद जी ने कहा कि तुमने लालच किया, तुमने वह अंगूठी उठाकर रख ली, इसी कारण तुम्हारी तपस्या भंग हो गई है। और लपसी ने लालच नहीं किया, उसने वह अंगूठी भगवान के चरणों में चढ़ा दी। इस विचार के साथ कि जिसकी अंगूठी होगी, वह यहाँ से उठाकर ले जाएगा। इसी कारण लपसी ही भगवान का सबसे बड़ा भक्त है। अब तो तपसी को अपनी भूल पर बहुत पछतावा हुआ। वो तो नारद जी के पैरों में गिर गया और ज़ोर ज़ोर से रोने लगा और कहने लगा, हे भगवान, मुझ पर दया करो, मुझसे गलती हो गई। अब आप बताओ, मेरी तपस्या का फल मुझे कैसे मिलेगा? तब नारद जी को उस पर दया आ गई और वो कहने लगे कि जो सारी कहानी कहकर तेरी कहानी नहीं कहेगा, उसकी तपस्या का सारा फल तुझे मिल जाएगा। जो ब्राह्मण जिमाकर दक्षिणा नहीं देगा, जो साड़ी ब्लाउज देकर दक्षिणा नहीं देगा तो उसकी तपस्या का, उसके पूजा पाठ का सारा फल तुझे मिल जाएगा। जो अपने घर में गाय कुत्ते की रोटी नहीं बनाएगा तो उसके पूजा पाठ का सारा फल तुझे मिल जाएगा। दीपक जलाकर हाथ नहीं जोड़ेगा, दीपक से दीपक जलाएगा तो उसकी तपस्या का सारा फल तुझे मिल जाएगा। और इतना कहकर नारद जी वहाँ से अंतर ध्यान हो गए। इसीलिए हर कथा कहानी के साथ तपसी लपसी की कहानी कही जाती है, वरना किसी भी कथा कहानी का फल नहीं मिलता। बोलिए तपसी लपसी की जय हो।